सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ साढ़े सात हज़ार के बजट में मिलने वाले दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रियलमी और टेक्नो की तरफ से। टेक्नो का स्पार्क गो 2020 दोस्तों ये आपको मिल जाएगा साढ़े सात हज़ार में। दूसरी तरफ है Realme C11, इसकी भी कीमत इतनी ही है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको सेम रेट में मिलने वाले इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं टेक्नो के साथ आपको साढ़े सात हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल, उसके बाद दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिल जाती है डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों नॉर्मल है। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको टाइप सी केबल तो नहीं दी गई क्योंकि कीमत काफ़ी कम है। USB to micro USB cable मिलती है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में छोटा सा चार्जर, इसकी भी बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल ही दी गई है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है five volt one point two ampere का ही, तो ये सिंपल सा ही चार्जर है। फास्ट चार्जर तो आपको इस मोबाइल के साथ नहीं मिलता क्योंकि कीमत काफ़ी कम है। काफ़ी स्लो चार्जर दिया गया है, कम से कम दस वाट का चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। अब ये सारा सामान आपको मिलता है टेक्नो के स्पार्क गो 2020 के साथ साढ़े सात हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं, क्वालिटी मुझे कंटेंट्स की नॉर्मल ही लगी। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप इतने ही पैसे Realme C11 पे खर्च करते हैं तो साढ़े सात हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं C11 को, इसके अंदर आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर दोनों मोबाइल्स के साथ आपको नहीं मिलता। मोबाइल मिलता है रैपर में, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की डेटा केबल। ये भी एक टाइप सी केबल तो नहीं है, लेकिन दोस्तों क्वालिटी आप देख सकते हैं इसकी केबल की ज़्यादा बढ़िया है टेक्नो की केबल से। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी बड़ा चार्जर, साइज़ तो इसका काफ़ी बड़ा है लेकिन दोस्तों इसकी भी बिल्ड क्वालिटी आपको नॉर्मल ही दी गई है, फिर भी ज़्यादा बेटर है टेक्नो के चार्जर से। और इसके अंदर आपको आउटपुट दिया गया है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का, तो दोस्तों थोड़ा सा ज़्यादा बेटर चार्जर आपको दिया गया है Realme C11 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme C11 के साथ साढ़े सात हज़ार में। देखा जाए तो दो चीज़ों में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। पहले इसके अंदर आपको डेटा केबल की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है, दूसरा इसके साथ आपको जो चार्जर मिलता है इसकी बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है और ये थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट भी है टेक्नो के चार्जर से। तो कीमत दोनों की सेम है, लेकिन बॉक्स के कंटेंट्स आपको ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं क्वालिटी वाइज देखा जाए Realme C11 के साथ। इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है Realme C11 ही। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन टेक्नो के बैक पैनल पे काफ़ी अच्छी लग रही है, लेकिन इसमें कमी यह है स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ Realme C11 में आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो स्क्रैचेस कम आते हैं इसके बैक पैनल पे। डिज़ाइन की क्वालिटी Realme C11 की काफ़ी अच्छी है और कलर्स आपको दोनों ही मोबाइल्स के काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। ग्रे टाइप का कलर आपको C11 का भी बहुत अच्छा दिया गया है और टेक्नो का भी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा शाइनी है।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो C11 में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको नॉर्मल मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ टेक्नो के स्पार्क गो 2020 में भी आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है ए आई लेंस। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर भी रेट के हिसाब से नॉर्मल ही दी गई है। अच्छी चीज़ यह है टेक्नो के अंदर आपको फ़र्क ये मिल जाता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है जो आपको Realme C11 में नहीं मिलता। कैमरा तो वैसे आपको दोनों में नॉर्मल ही दिया गया है, लेकिन फिर भी ज़्यादा बेटर मिल जाता है Realme C11 के अंदर। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Realme C11 का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया क्योंकि क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी है और कलर इसका भी काफ़ी बढ़िया है। ग्रे कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है इसका। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ एक जैसा मिल जाता है साढ़े छः इंच का। दोनों के अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की डिस्प्ले दी गई है और दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है। फुल एच डी प्लस डिस्प्ले तो नहीं दी गई क्योंकि कीमत काफ़ी कम है दोनों की। फिर भी एक्चुअल में डिस्प्ले की क्वालिटी किस मोबाइल की ज़्यादा अच्छी है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है। मुझे फिर भी ज़्यादा स्मूथ और ज़्यादा फास्ट यूआई लगा मुझे Realme C11 का। यूज़ करने में मुझे इसका एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर लगा टेक्नो के कंपैरिजन में। अब दोस्तों फिर भी ये आपकी पसंद की ही बात है कि आपको अंदर से features देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो भी आपको एक जैसा ही दिया गया है, नॉच वाला। इसी के साथ एजिस बेजल्स भी आपको लगभग बराबर मिल जाते हैं, साइज़ भी सेम है। बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्वालिटी के बारे में, तो अगर आप कलर्स देखेंगे डिस्प्ले के तो वो भी आपको दोनों में काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। लेकिन फिर भी इन दोनों मोबाइल्स में और ज़्यादा ब्राइटनेस आपको अच्छी मिल जाती है C11 की डिस्प्ले की। हालांकि दोनों में नॉर्मल ही ब्राइटनेस है, लेकिन ज़्यादा बढ़िया है C11 की डिस्प्ले में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो C11 में सिम की ट्रे दी गई है। Tecno Spark Go 2020 का बैक पैनल हटाया जा सकता है। इसमें सिम अंदर की तरफ लगते हैं और दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। टेक्नो में स्पीकर बैक पैनल पे दिया गया है नीचे की तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। साइडों से भी बिल्ड क्वालिटी आपको C11 की ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स में आपको दी गई है साढ़े सात हज़ार में दो जी बी रैम, बत्तीस G B internal storage. Realme में आपको फ्री मेमोरी मिलती है उन्नीस जी बी के आसपास, टेक्नो में चौबीस जी बी के आसपास, तो तकरीबन चार पाँच जी बी आपको और ज़्यादा मिल जाती है टेक्नो के अंदर। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भी आप ब्राइटनेस देख सकते हैं डिस्प्ले की, ज़्यादा बढ़िया है C11 की ही डिस्प्ले में। कलर्स के अंदर यहाँ पे भी आप फ़र्क देख सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो बैटरी भी आपको दोनों मोबाइल्स के अंदर बहुत अच्छी दी गई है, पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है इन दोनों के अंदर। बैटरी को लेकर ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बात करें प्रोसेसर के बारे में, तो टेक्नो के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का ए ट्वेंटी प्रोसेसर, सी इलेवन के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही हैं। हैवी यूज़ के अंदर इन दोनों में आपको दिक्कत होगी, लेकिन दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में फिर भी ज़्यादा बेटर प्रोसेसर दिया गया है C11 के अंदर ही। वैसे तो दोनों नॉर्मल ही हैं, फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में C11 ज़्यादा बढ़िया है। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको रियलमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर टेक्नो पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप C11 लीजिएगा। इन दोनों मोबाइल्स में ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो आप C11 ही खरीदिएगा। क्वालिटी इसके डिज़ाइन की आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है। हालांकि लुक वाइज डिज़ाइन टेक्नो का भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है C11 के अंदर ही। तो अच्छे डिज़ाइन के लिए आप Realme C11 खरीदिएगा। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का फिंगरप्रिंट स्कैनर, जो आपको C11 के अंदर नहीं दिया गया, तो इस चीज़ के लिए आप टेक्नो ही खरीदिएगा। इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरे के अंदर वैसे दोनों नॉर्मल हैं, लेकिन ज़्यादा बेटर है C11। अच्छे कैमरे के लिए आप Realme C11 लीजिएगा। आखिर में अगर आपके लिए मैटर करती है दोस्तों बैटरी, तो बैटरी के अंदर दोनों बढ़िया हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। बाकी C11 में आपको चार्जर ज़्यादा बेटर दिया गया है और डेटा केबल की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो चार्जिंग टाइम में इसमें आपको वैसे तो दोनों में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन फिर भी आपको क्वालिटी वाइज देखा जाए तो C11 के साथ बॉक्स के कंटेंट ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। आप C11 खरीदिएगा अच्छी बैटरी के लिए भी। आखिर में दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए तो वैसे दोनों नॉर्मल हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा आपको ज़्यादा बेटर मिल जाता है C11। अब दोस्तों देखा जाए तो रैम और स्टोरेज के अंदर तो दोनों अच्छे हैं, लेकिन इसके अलावा टेक्नो के अंदर आपको एक चीज़ बहुत अच्छी मिलती है, जो कि है इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। ये इसकी एक खूबी है। बाकी Realme C11 आपको चार चीज़ों में ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। एक तो इसके अंदर आपको बॉक्स के कंटेंट ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं, दूसरा इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, तीसरा डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, और चौथा इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है। कीमत भी सेम है और इसी के साथ थोड़ा सा प्रोसेसर भी ज़्यादा बेटर मिल जाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो क्वालिटी वाइज इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है Realme C11 ही। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। मुझे C11 का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैं आपसे यही कहूँगा अगर आप C11 ख़रीदें तो दोस्तों ग्रे कलर में ही लीजिएगा, ये कलर इसका बहुत ज़्यादा बेस्ट है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके कौन सा अच्छा लगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।